हेलो फ्रेंड आजके इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने ब्लॉग वेब साइट के लिए हाई क्वाइलिटी डू फोलो बैक लिंग कैसे क्रियर्ट करेंगे जी हाँ दोस्तों आज का वीडियो हमारा इसी टॉपिक पे है आज के इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे साइट के बारे में बताने वाला हूँ जिसका डिए पिए बहुत ही अधीक है अगर दोस्तों आप लोग इन सब साइट के उपर से अपने ब्लॉग वेब साइट के लि अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे या वीडियो हेलफूल लगे तो प्लीज वीडियो को जबूर लाइक करें और हो सके तो दोस्तों वीडियो को सेर भी करें ताके अधिक साधिक लोग इस वीडियो को देख सकें और साथी साथ दोस्तों इस वीडिय चैनल को नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वगल में घंटे का आइकॉन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताके आने वाली वीडियो का नौट्रिफिकेशन आपको मिल सके और आप हमारे लेटिस्ट वीडियो का लूप सबसे पहले उठा पाएं सबसे पह पोस्ट को जल से जल रैंक करवाना चाहते हैं तो आप लोग अपने ब्लोग वेफसाइट के लिए अधीक से अधीक बैक लिंग जनरेट करें लेकिन दोस्तों यहां पर कुछ लोग यह भी करने लगते हैं बहुत ऐसी साइट आपको मिल जाएगी जहां से आप लोग अपन आना कम हो जाए इसलिए दोस्तों आपको हमेशा कोशिश करना है कि अपने ब्लोग वेफसाइट के लिए डू फोलो बैक लिंग करें और दोस्तों हो सके तो आप लोग उन साइटों के ऊपर विजिट कीजिए जिसका डीए पीए बहुत अधीक है अगर दोस्तों आप आरे साथ सिस्टम पे चलना होगा ताकि दोस्तों मैं आपको बहतर तरीके समझा पाऊं कि वहां पर आप लोग किस तरह से अपने ब्लोग वेफसाइट के लिए डू फोलो बैक लिंग कर पाएंगे तो चलिए चलते हैं सिस्टम पे और आपको बताते हैं स्टेप बाई सिस्टम पे और यहां पे दोस्तों आप लोग देश सकते हैं हमारा साइट यहां पे लाइब है तो सिंपली दोस्तों मैं आपको कुछ साइट के बारे हैं बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप लोग अपने साइट के ओपर डू फोलो बैक लिंग कर पाएंगे तो सबसे पहरा साइट दोस्तों हम यहां पे ओपन करके रखे वे जैसा कि दोस्तों आप यहां पे देख सकते हैं कि यहां पे आपको साइन अप करना होगा ठीक है यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं हम साइन अप किये वे हैं अगर दोस्तों आप लोग यहां पे साइन अप नही देखने को मिलेगा अब सिंपरी दोस्तों आपको एडिट फॉड़ो फाइल के ओपर यहां पर क्लिक कर देना है किलिक करने के बाद दोस्तों आपको यहां पर अपना डिस्पिले नेम जो भी देना चाहते हैं जैसे यहां पर यूजर आईडि वगएरा ठीक है और यहां पर दे दें आप उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको एक option मिलता है जहां पर आप लोग अपने website को यानि add कर सकते हैं और यहां से do follow backlink create कर सकते हैं यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने जो एक post लिखा था based amp blogger template हम उसके ओपर चाहते हैं do follow backlink तो हमने उसका URL यहां पर डाल दिया है डालने के बाद दोस्तों यहां पर आपको save कर लेना है अब दोस्तों यहां पर कुछ side और यहां पर आप लोग add कर सकते हैं simply आप यहाँ पर एड के ओपर करें click अब यहां पर title दे सकते हैं सिम्परी दोस्तों हम अपने site kan url ही यहां प भी दे देते हैं ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग इसे यहाँ पर सेटिंग के ऊपर कर देंगे क्लिक जैसी दोस्तों यहाँ पर सेफ कर लेंगे तो हमारे सामने इस तरह का मैसेज मिलेगा अब दोस्तों यहाँ पर आप डेस्ट बोर्ड को ओपें करके देख सकते हैं simply दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरह का option देखने को मिलेगा और यहाँ से आप लोग view profile के उपर कर सकते हैं के लिए यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमारा account यहाँ पे open हो गिया आप दोस्तों यहाँ पे बात रही यह जो link हमने यहाँ पे add किया है तो यह do follow है या no follow है तो उसको कैसे check करेंगे simply हम यहाँ पे mouse लेके जाएंगे और simply हम लोग right click करेंगे और inspect के उपर करेंगे click तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा ठीक है यहाँ पे आप देख सकते हैं ठीक है यहाँ पे आपको last में zero दीख रहा है यहाँ पे किसी भी तरह का no follow के बारे में नहीं बोला जा रहा है तो यहाँ पे दोस्तों मुझे do follow backlink मिलने वाला है अब दोस्तों यहा देखाएंगे small SEO वाले साइड के उपर और यहां पर दोस्तों simply मैं आपको इसका DA चेक करके देखा देता हूं पेस्ट करता हूं और यहां पर चेक authority के उपर करते हैं किलिक और यहां पर दोस्तों नीचे में यह चेक करेगा ठीक है यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह 86 इसका DA है ठीक है तो यह काफी अच्छा साइड है आप लोग यहां पर जरूर आए और अपना backlink create करें ठीक है यह सबसे पहला साइड था अब दोस दोस्तों हम यहां पे डालेंगे URL अब यहां पर URL डालने के बाद हम लोग इसको चेक करेंगे ठीक है अब यहां पर दोस्तों नीचे में आपको option मिल जाता है यहां से आप लोग चेक के उपर करेंगे क्लिक तो यह Automatical यहाँ पर चेक कर देगा यहाँ पर दोस्तों आप दिश कर देगा है इसका DA जो है 87 है यहाँ पर देख लिजी इसका DA 98 है तो simply दोस्तों हम लोग इसके उपर करते हैं विजिट विजिट करने के बाद यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहां पर कौन सा प्रोसेस आपको फॉलो करना है तो यहां पर दोस्तों लॉगिंग का आपको बटम देखने को मिल रहा है इसके ओपर आप करें किलिक क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का option भी देखने को मिलेगा यह website cookies मांग रहा है तो आपको site यहाँ पे accept करना पड़ेगा तो simply आप यहाँ पे accept कर लिजिए और यहाँ पे आपको सबसे पहले account बनाना होगा account बनाने के लिए दोस्तों आपको अपना यहाँ पे नाम डालना है तो simply हम अपना यहाँ पे नाम डाल लेते हैं ठीक है अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एक email id डालना है और यहाँ पे दोस्तों आपको password डालना है password दो आपको यहाँ पर डालना है इसमें number character सब होना चाहिए ठीक है और एक special character भी होना चाहिए तभी आप यहाँ पर account create कर पाएंगे अब दोस्तों यहाँ पर आपको tick लगाना है उसका submit के ओपर करना है click तो हो सकता है दोस्तों कि आपको एक verification email भीजा जाएगा यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर interface देखने को मिल रहा है और यहाँ पर दोस्तों आपको अपने account को verify करना होगा और यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर आया हुआ है तो simply हम लोग इसके ओपर करते हैं click क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर मुझे करना होगा किलिक तभी हमारा यानि एकांट जो है यह वेडिफाय होगा यह रिडारिक्ट हो रहा है ठीक है तो यहां पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैसेज भी मुझे मिल गया कि भाई आपका इमेल यहां पर वेडिफा करना है कुछ तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा वर्क करना है यहां पर अप्लोड यह वर्क के उपर आपको करना है किलिक जैसी दोस्तों आप यहां पर करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का यहां पर इंटरफेस देखने को मिलेगा अब यहां पर लोग सकते हैं जाने के बाद दोस्तों यहां पर आपको अपना इमेज एक अपलोड करना है तो चलिए हम यहां से इमेज को अपलोड कर देते हैं अब दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है टाइटल देना है डिस्क्रिप्शन देना है चलिए मैं आपको बता रहा हूं यह फॉ अगरा यूज करना चाहते हैं, तो वो भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है? तो यहाँ पर अभी मैं यह टैग यहाँ पर डाल देता हूँ, अब यहाँ पर कैटेगरी जो है, जो भी आपका Westsite, जिस पर है, यह संहा है कि क्या है, यहाँ परिणी कर सकते हैं, अब यहां पे add sources URL आप लोग अपना यहां पे website का URL दें ठीक है यहां अपने post का URL दें simply मैं यहां पे अपने website का URL दे रहा हूँ ठीक है अब दोस्तों यहां पे आपको अपना नाम देना है कहने का मतलब है यहाँ पर आपको completely अपना नाम देना है तो चलिए हम अपना यहाँ पर नाम दे देते हैं चलिए मैं यहाँ पर एक पोस्ट को एड कर लूँ ठीक है तो यहाँ पर simply हम इसे यहाँ से कॉपी कर लेते हैं कोपी करने के बाद हम लोग यहाँ पर इसे पेस्ट करेंगे ठीक है यहाँ पर अपना email id डाल दे और इस पोस्ट का जो URL है तो simply हम लोग जहां से इसका कॉपी करके इस पोस्ट का URL डाल देते हैं अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग ज्यादे इस पैम वगड़ा ना करें नहीं तो यह आपके एकांट को ब्लॉक कर देगा और आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा जीस वज़ा से आपको जो बैक लिंक वगड़ा है यहाँ पर नहीं दिया जाएगा ठीक है तो simply हमने यहाँ पर डाल दिया है डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर I am not robot के उपर आपको कर देना है किलिक simply हम लोग यहाँ पर submit के उपर करते हैं किलिक यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं कि यह submission का process start हो चुका है और यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि हमारा submit हो चुका है अब दोस्तों यहाँ पर बात रही कि यहाँ पर कुछ time लगता है और उसके बाद पर backlink मिलेगा ठीक है और यह दोस्तों यहां तक मैं आपको बता दूँ किसका डी ये बहुत ही strong है कहने का मतलब है दोस्तों कि इस website का जो डी है बहुत अधीक है अब दोस्तों यहां पर जो हमने एक template को यानि template के लिए backlink लिया है तो चलिए हम इसको यहां पर check करके देखते हैं कि ये क्या है तो simply दोस्तों यहां पर हमने click किया और यहां पर आप लूग moisture मिल आ है तो simply हम यह पर edit HTML के ओपर करते हैं click यहां पर दोस्तों आप लोग देख रहा है कि यहां पर जो मुझे मिला है यह do follow backlink है यहां पर किसी भी तरह का आप देख रहा है कि आपको no follow नहीं बोला जा रहा है ठीक है जिसका मतलब है कि यह do follow backlink है अब दोस्तों इसी तरह से आपको सारे website के उपर visit करना है visit करने के बाद दोस्तों वहां से आप लोग backlink create कर सकते हैं यहां पर दोस्तों आपके सामने जतना भी side मिल रहा है सारा पर आपको same process करना है अब दोस्तों यह जो side है तो simply मैं आपको इसके उपर visit करके दिखा देता हूँ और साथी साथ दोस्तों सबसे पहले इसका domain authority जो है वो आप देख लिजे कि कितना है तो simply दोस्तों यहां पर अभी हम इसे paste करने वाले है पेस्ट करने के बाद हम लो authority है यह भी दोस्तों काफी अच्छा है अगर आप लोग यहां पर भी काम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं तो simply हम लोग इसके उपर भी visit कर सकते हैं तो चलिए हम लोग यहां पर visit करके देख लेते हैं कि यह side कैसा है यहां पर कैसे क्या करना है तो यहां पर भी दोस्तों आप पर इस तरह का option देखने को मिलेगा अब यहाँ पर दोस्तों आप अपना नाम देदें जो भी आपका नाम है, वो यहाँ पर आप लोग नाम देदें नाम देने के बाद दोस्तों आप लोग एक पासवर्ड चूज कर लें आप जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं वो यहां पर डाल लिजिए और उसके राद री इंटर पासवर्ड आप यहां पर डाल लीजिए ठीक है डालने के बाद दोस्तों यहां पे आप लोग अपना इमेल डी डाल लिए उसके अपना टाइम स्लेक्ट करना चाहते हैं यहां नहीं तो दोस्तों यहां पर आप लोग जोएन नौ के ऊपर करेंगे तो आपके सामने कुछ अलग सा इंटरफेस देखने को मिलेगा ठीक है और आपका यहां पर एकांट क्रियेट हो गया अब हो सकता है दोस्तों कि आपको एक इमेल भी गय से तो चलिए हम लोग देख लेते हैं यहां पर कैसे काम कर सकते हैं तो सिंपली दोस्तों यहां पर आपको दो आपसन मिलता है होमपेज जाने का और इडिट योर प्रोफाइल यहां पर दोस्तों आपको जाना होगा इडिट योर प्रोफाइल के ऊपर जैसी दोस्तों आप यहाँ पर जाओगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिलेगा अब दोस्तों यहाँ पर आप कैसे अपने साइट के लिए do follow backlink बनाएंगे वो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ यहाँ पर दोस्तों सिंपली आप जिस भी साइट के ऊपर do follow backlink बनाना चाहते हैं तो simply आपको यहां पर यहां पर देख रहे हैं यहां पर दोस्तों आपको लिखना है आप यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं ठीक है कुछ भी क्या यहां पर जो कुछ भी लिखे हैं आप helpful जानकारी दें ठीक है तो simply हम यहां पर इसे paste तो यहां पर दोस्तों आपको मौस सपोर्ट नहीं कर रहा है यहां पर मैंवली सब कुछ करना होगा ठीक है अब दोस्तों यहां पर मैं चाहता हूँ अपने साइट अपने यहां पर डोमेन के ऊपर लिंक लगाना तो तो simply दोस्तों यहां से हम लोग अपने में को कॉपी करेंगे ठीक है मुझे यहां पर डोमेन के ऊपर ही दु फ़ोलो बैक लिंक चाहिए तो simply हम यहां पर स्ट्च करने के बाद दोस्तों यह अपको चोटा वाल एक लिंक लिक 딱 मिल रहा है लेकिन by default जो रहेगा आप उसे भी छोड़ सकते हैं ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग टाइटल देना चाहते हैं तो दे सकते हैं वरना आप इसे भी छोड़ सकते हैं और यहाँ पर आपको कर देना है किलिक ठीक है तो यहाँ पर आपको उपर में ही option देखने को मुलता है save और cancel आप जो भी करना चाहते हैं अपने इसाप से कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर save करूंगा save के उपर कर देते हैं click तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमारा यहाँ पे link आ चुका है आप यहाँ पे देख सकते हैं कहने का मतलब है कि अगर आप चाहोगे अपने post के लिए बनाना तो यहाँ से आप बना सकते हो किसी भी तरह का दिक्कत नहीं है अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे click करके और right click करने के बाद inspect के उपर जाएंगे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा किसी भी तरह का यहाँ पे indicate नहीं किया गया है कि यह no follow है कि do follow है अगर दोस्तों यहाँ पे no follow होता तो यह no follow होता अगर यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ इसका मतलब है do follow back link है तो यहाँ पे दोस्तों हमने बना लिया बहुत ही आसानी के साथ अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह सब जो आपको मैं side यहाँ में provide कर रहा हूँ इसका da pa script मैं आपको check करके दिखा देता हूँ कितना अधीक है अब simply दोस्तों आप लोगों को इसके ओपर sign up करना है और sign up करने के बाद आपको यहाँ पे इसी तरह से profile को update करना है अब दोस्तों यहाँ पे page हो चुका है refresh अब हम लोग यहाँ पे इसे paste करते हैं paste करने के बाद हम लोग इसे check करेंगे तो simply दोस्तों इसका भी जो da है बहुत अधीक आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं एक 70 यानि 71 डीय है और पी इसका 54 है ठीक है अब दोस्तों यहाँ पे बचा दूसरा तो जलिए हम लोग उसको भी जहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पे दोस्तों अभी हम इसे select करके यहाँ से copy करते हैं copy करने के बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे domain को paste करेंगे paste करने के बाद दोस्तों यहां पर हम लोग इसे check के उपर करेंगे click तो यहां पर दोस्तों आप देख रहे हैं यह check हो रहा है इसका भी DA काफी अच्छा है और PA भी अच्छा है ठीक है अब दोस्तों हम लोग यहां पर फिर से इसे replace करते हैं और यह आकरी वाला जो है इसे भी हम यहां से copy कर लेते हैं copy करने के बाद दोस्तों आपको यहां पर इसे paste करना है ठीक है paste करने के बाद आप यहां से check कर सकते हैं ठीक है कि इसका कितना DA वगेरा है, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, इसका भी DA विरासी है, यानि कहने का मतलब है दोस्तों कि यहाँ पर हमने आपको 6 साइट बताया है, इन सब साइट के ओपर आपको जाके simply sign up करना है, यहाँ पर दोस्तों हमने जितने भी सबका DA बहुत ही अधीक है, और यहाँ से अगर आप लोग backlink बना लेते हैं, तो आपकी साइट की जो ranking है, यह automatic increase करेगी, अपने साइट के ओपर आप traffic वगएरा भी ला सकते हैं, वो भी बहुत ही जल्दी, ठीक है, तो इसी तरह से आप लोग अपने साइट के ओपर do follow backlink ब देंगे, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, प्लीज comment करके जरूर मुझे बताइएगा, और साथी साथ दोस्तों अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा, अगर आप लोग हमारे चैनल क पर नए है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाएगा थैंक यू फूर वाचिंग